नमस्कार। आज का पाठ Namak ka daroga, इस पाठ की आज मैं आपको व्याख्या और इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भी बताने वाली हूँ। तो इस पाठ में जो कहानी बताई गई है वह एक बहुत ही ईमानदार इंस्पेक्टर की बताई गई है, जो सब इंस्पेक्टर है और वह नमक विभाग में सब इंस्पेक्टर के पद पर कार्य करते थे। सरकार ने नमक का कानून बना दिया था और नमक का बनाना जो था वो अपने हाथों में ले लिया था, यानी सरकारी नियंत्रण में आ गया था नमक का बनाना। अब हर व्यक्ति नमक नहीं बना सकता था। और इसका रिजल्ट क्या हुआ कि इसके कारण व्यापार में चोरी, कालाबाजारी, रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार सभी बढ़ गए थे। पटवारी के पद और नमक विभाग की नौकरी दोनों में बहुत ज़्यादा कमाई होने लगी थी। इन दोनों विभागों में भ्रष्टाचार भी बढ़ गया था। घूसखोरी यानी रिश्वतखोरी भी काफ़ी बढ़ गई थी, इसलिए ज़्यादातर लोग इस नौकरी को करना पसंद करते थे। एक समय ऐसा भी था कि फारसी पढ़े हुए लोग जो थे उनको सरकारी नौकरी आसानी से मिल जाती थी। यहाँ पर जो कहानी का मुख्य पात्र है उसका नाम है बाबू वंशीधर। और जब वह रोजगार था तो उसके पिताजी उसे एक सीख देते हैं और कहते हैं कि बेटे तुम नौकरी करने चले हो तो मेरी एक सीख सुन लो। और वो कहते हैं कि नौकरी में ऊंचा या नीचा पद मत देखना, बस ये देख लेना कि उसमें रिश्वत मिल रही है या नहीं, यानी कि रिश्वत का माल वहाँ पर मिलता ही रहे, ऐसी तुम नौकरी करना। वो किसी भी प्रकार की नौकरी को पीर का मज़ार कहते हैं। पीर का मज़ार क्यों कहते हैं? ओहदा वही श्रेष्ठ है जिसमें लोगों का आकर्षण हो, जिस पर चढ़ावा खूब चढ़ता हो, यानी रिश्वत की कमाई खूब आती हो। इसलिए वह उसको सलाह देते हैं कि रिश्वत वाली नौकरी की तलाश करना। दूसरी तरफ एक सेठ जी हैं जिनका नाम है अलोपीदीन। अलोपीदीन को अपने धन पर बहुत गर्व है और बहुत भरोसा है, और वो ये सोचते हैं कि रिश्वत देने से बड़े से बड़े काम निकल जाते हैं और रिश्वत के आगे सभी झुकते हैं, यहाँ तक कि स्वर्ग में भी लक्ष्मी का राज्य है, इसलिए वो धन के बलबूते पर स्वर्ग में भी स्थान पा जाएंगे। और उनका यह कथन सत्य भी लगता है। और कथन सत्य क्यों लगता है? क्योंकि उन्होंने दुनिया को धन के बदले में बिकते हुए देखा था। उनका यह कहना था कि न्याय और नीति सब धन के आगे खिलौने हैं।
एक दिन जब वह नमक के बोरे ट्रकों में भरकर ले जा रहे थे तो वंशीधर बाबू उन्हें पकड़ लेते हैं, क्योंकि नमक को गैर कानूनी ढंग से ले जाना गलत था और अलोपीदीन ने यह काम किया था जो उसे बहुत ही भ्रष्ट आचरण लगता था। इसी कारण से वंशीधर उसे हिरासत में ले लेते हैं। पंडित अलोपीदीन के सामने आज तक किसी भी कर्मचारी ने अपमान की बात नहीं की थी, क्योंकि सभी व्यक्ति उनके धन के खरीदे हुए गुलाम थे। इसलिए वंशीधर जैसे दृढ़ अफसर से उन्होंने जो अपमान की बातें सुनी, इससे वो भौचक्के रह गए थे, क्योंकि उनके जीवन में ऐसा पहली बार हुआ था जब किसी ने उनका अपमान किया हो। यहाँ पर बदलू सिंह दरोगा वंशीधर का मातहत सिपाही था। मातहत यानी उसके अंडर में काम करने वाला कर्मचारी था। और जब वंशीधर ने पंडित अलोपीदीन जैसे इज्जतदार और प्रभावशाली सेठ को उसने कहा कि गिरफ्तार कर लो, तो बदलू सिंह डर गया और उसकी हिम्मत नहीं हुई कि अलोपीदीन को हथकड़ी लगा दे। अब अलोपीदीन रिश्वत के रूप में उसे बीस हज़ार रुपये की बड़ी राशि पेश करते हुए थक जाते हैं। जब वंशीधर ने इतनी बड़ी रिश्वत को भी ठुकरा दिया तो अलोपीदीन निराश हो जाते हैं और वो कहते हैं कि बस अब मुझ में और अधिक पैसा देने की हिम्मत नहीं है, चाहे तो आप मुझे गिरफ्तार कर लो। यहाँ पर धन और रिश्वत की हजारों रुपए वाली सेना के सामने वंशीधर बाबू बिल्कुल अपने धर्म पर अड़िग रहते हैं और बिल्कुल अचल होकर खड़े रहते हैं और इस प्रकार वह पंडित अलोपीदीन को गिरफ्तार कर लेते हैं। पूरे शहर में पंडित अलोपीदीन का खूब मान सम्मान और नाम था, क्योंकि वो बहुत पैसे वाले थे और उन्हें एक सफल और इज्जतदार आदमी समझा जाता था। दूसरी तरफ वो नमक की चोरी के सिलसिले में पकड़े गए तो पूरे शहर के लोग यह सुन कर के हलचल में आ गए और सभी उन्हें हिरासत में देखने के लिए अधीर हो उठे। उन्हें उनके मन में यह हो गया कि किस प्रकार से उन्हें जेल में लेकर के जाया गया है, किस प्रकार से उन्हें हथकड़ी लगा करके अदालत ले जाया गया। यह देखने के लिए सभी वासी जो थे, शहर के वासी जो थे, वो रास्तों में, छतों पर और दीवारों पर खड़े हो जाते हैं उन्हें देखने के लिए। जैसे ही हिरासत में बंदी अलोपीदीन अदालत में पहुंचते हैं, वहाँ का नक्शा ही बदल जाता है। जो उनके विरोधी लोग थे अब उनके पक्ष में हो जाते हैं।
क्योंकि कोई ना कोई उनका खरीदा हुआ गुलाम हमेशा से रहा था, कभी ना कभी उनसे किसी का काम ज़रूर पड़ा था। और इस प्रकार से कचहरी के सभी कर्मचारी और अधिकारी अलोपीदीन के आते ही हलचल में आ जाते हैं और वे सब चाहते हैं कि अलोपीदीन किसी तरह बच जाएं। उन्हें बचाने के प्रयास में भी वे सभी लग जाते हैं और इस तरह वे अलोपीदीन के द्वारा प्राप्त कृपा का बदला चुकाना चाहते थे और वो सोचते थे कि आगे भी उन्हें और इनाम मिलेगा। लेकिन दूसरी तरफ वंशीधर अपने कर्तव्य पर अडिग थे और वह अलोभी थे। अलोभी यानी लालची नहीं थे। यहाँ पर बहुत सारे लालची लोगों के बीच में वह अकेले हो गए थे। अब उनके साथ केवल उनका सच्चाई और उनका स्पष्ट भाषण था। उसके गवाह भी उसका साथ छोड़ने के लिए डावाडाल हो गए थे, क्योंकि उन्हें लालच दे करके खरीद लिया गया था। इस प्रकार वह सत्य की अकेली आवाज़ का प्रतीक बन गया था। अदालत के सारे कर्मचारी कहीं ना कहीं अलोपीदीन के पैसों से बिके हुए थे, इसलिए सभी ने वंशीधर के विरुद्ध काम किया और इस प्रकार वंशीधर अकेले पड़ गए और मुकदमा शीघ्र ही निपट गया और वे सच्चे होते हुए भी दोषी सिद्ध कर दिए गए। मुकदमे में पंडित अलोपीदीन की जीत हो जाती है। जैसे ही फैसला वकीलों ने सुनाया तो वो खुशी से उछल जाते हैं। उन्होंने ही झूठ को सच बना दिया था। उन्होंने ही चोरी करने के बावजूद अपने झूठे तर्क जाल से मुक्त करा लिया था। अतः वो खूब खुश हो जाते हैं। उन्हें सेठ जी से इनाम मिलने की आशा भी थी। पंडित अलोपीदीन मुस्कुराते हुए अदालत से बाहर आ जाते हैं और अपनी शक्ति पर उन्हें बहुत गर्व होता है। सेठ जी के रिश्तेदारों और स्वजनों ने रुपए लुटा दिए। जो जितने पैसों से प्रसन्न हुआ उसे उतने दिए गए। मानो अलोपीदीन की उदारता का समुद्र उमड़ पड़ा। ऐसा लग रहा था कि पंडित अलोपीदीन बहुत ही उदार व्यक्ति हैं और उसकी लहरों ने अदालत की नींव हिला दी। इसका तात्पर्य क्या है कि जो अदालत थी उसकी, उसके सामने ईमानदारी और सत्यनिष्ठा जो थी वो खत्म हो गई थी। नींव हिलना यानी अब अदालत कुछ भी नहीं रही थी, केवल पैसा ही सब कुछ था।
वंशीधर के पिता वंशीधर की ईमानदारी पर शुरू से ही खिन्न रहते थे और हमेशा व्यंग्य करते रहते थे और वो कहते थे कि वह तेरी ईमानदारी, तू तो वही काम कर रहा है, घर में अंधेरा चाहे लेकिन मस्जिद में दिया अवश्य जलाएगा। यानी कि घर की अवस्था खराब है और आप तो अपनी ईमानदारी के चक्कर में पड़े हुए हो। इन बातों से उसे बहुत दुख होता है और वंशीधर के पिता को भी बहुत दुख होता है अपने बच्चे की ईमानदारी पर, और वो इस बात पर बहुत बुरे तरीके से तड़पने लगते हैं और बोलते हैं कि मन करता है कि मैं तुम्हारा दोनों का सिर फोड़ दूं, अपना भी और तुम्हारा भी। इस अवस्था से तो मर जाना अच्छा है। ये कहकर वह बहुत पछताते रहते हैं और दुख प्रकट करते रहते हैं। और उन्होंने गुस्से में आकर वंशीधर को बहुत सारी बुरी बुरी खरी खोटी सुनाई। दूसरी तरफ पंडित अलोपीदीन जो काफ़ी अथाह संपत्ति के मालिक थे, उन्हें अपनी सारी संपत्ति और रक्षा की देखभाल के लिए एक ईमानदार और अच्छे चरित्र वाले अफसर की ज़रूरत थी और उन्हें लगा कि वंशीधर ऐसा व्यक्ति है जो ये काम कर सकता है। उन्हें लगा कि यह व्यक्ति उनकी संपत्ति की भी उसी तरह रक्षा करेगा जिस प्रकार उसने नमक की की थी, और इसी कारण से यही सोच करके वह वंशीधर के घर आते हैं और उसको नौकरी पर रख लेते हैं। अलोपीदीन वंशीधर को Namak ka daroga वाले रूप में देखना चाहते थे और वह दरोगा जो बेमुरव्वत हो, यानी जिसको धन से कोई लोभ लालच ना हो, कठोर हो और धर्मनिष्ठ हो। अलोपीदीन क्या चाहते थे कि सत्य की मार्ग पर जो अटल और अडिग रहता है वह मनुष्य मोती के समान मूल्यवान है। यही सोच करके वह वंशीधर को अपने यहाँ नौकरी पर रख लेते हैं। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अलोपीदीन का चरित्र एकदम से बदल जाता है। पहले वह बहुत ही बेईमान है, फिर वह अंत में जाकर के सत्य की तुलना में खुद को रख देता है और चेंज हो जाता है, अपने व्यक्तित्व को बदल लेता है और वंशीधर को मिट्टी में मिलाने की बजाय अपनी सिर आंखों पर बिठाता है। अंत में वंशीधर की जीत होती है, यानी कि सत्य की जीत होती है। अगर हम इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करें तो उसमें हम ये देख सकते हैं कि अलोपीदीन का चरित्र चित्रण कर सकते हैं कि पहले वे किस प्रकार से बेईमान था, या कहानी का कौन सा पात्र आपको सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। कहानी का नायक वंशीधर हमें सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। क्यों करता है? क्योंकि वह सत्यनिष्ठ और चरित्रवान दरोगा है और उसके माता-पिता उसे बेईमानी की सलाह देते हैं, परंतु फिर भी वह अपने पथ से भ्रष्ट नहीं होता है और वह कीचड़ में खिले हुए कमल के समान है। आखिरकार पंडित अलोपीदीन भी उसकी इसी दृढ़ता पर मुग्ध हो जाते हैं और उसे पुनः नौकरी प्राप्त हो जाती है। इस प्रकार से अगर बात दूसरे प्रश्न की करें तो Namak ka daroga कहानी में पंडित अलोपीदीन के व्यक्तित्व के कौन से दो पहलू हैं? दोनों मैंने आपको बताए हैं कि एक वहाँ अशुभ व्यक्तित्व है, दूसरी तरफ अच्छे व्यक्ति हैं। कहानी के सभी पात्र किसी न किसी तरह से समाज की सच्चाई को उजागर करते हैं। इसमें आप देख सकते हैं वकील कैसे व्यवहार कर रहे थे, शहर की भीड़ किस प्रकार से बिहेव कर रही थी, वंशीधर के पिता। इसी तरह से Namak ka daroga कहानी का कोई अन्य शीर्षक बताइए, तो इसका अन्य शीर्षक सत्य की जीत भी हो सकता है। अगर इस पाठ से संबंधित आपके कोई प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिए। इसके अलावा मैंने इसके और जानकारी के वीडियो भी बना रखे हैं। Namak ka daroga जो पाठ है इसके मेरे चैनल पर आपको कई वीडियो मिल जाएंगे, तो आप वो भी देख सकते हैं। इनके प्रश्नोत्तर का वीडियो यदि आप चाहते हैं तो मैं आपको बना करके दे दूँगी। Thank you for watching.